तो एवरीबॉडी मस्ट हैव हर्ड कि इंसान जब भी किसी से कुछ खरीदता है शॉपकीपर से तो कभी कभी शॉपकीपर्स चीट करते हैं उसको। सो, उस इंसान के पास कुछ प्रोटेक्शन होना चाहिए सो नो उसी चीटिंग से बचने के लिए या अगर वो चीटेड फील कर रहा है और अपने नुकसान का कॉम्पनसेशन चाहता है तो हमें पढ़ना पड़ता है what is called as consumer protection खोपड़े में बात गई तो अपनी कॉपीज में everybody is suppose to put the heading the umbrella to protect the consumer is known as consumer protection सब लोग लिख लें झटपट। चलिए।
यस.
तो फ्री मार्केट इकोनॉमी क्या होती है? जहाँ सब चीज़ें फ्री में मिलती हैं? No that economy where the seller is free to sell whatsoever he or she feel like buyer is free to buy whatsoever he chooses to buy कोई भी कंपल्जन नहीं है कि भाई किसको क्या खरीदना है क्या क्या बेचेगा। कोई भी कुछ भी खरीद सकता है, कुछ भी बेच सकता है। जिसको आप एक तरह से परफेक्टली कॉम्पिटेटिव मार्केट भी बोलते हैं इकोनॉमिक्स में। तो consumer is said to be the king in such type of market तो जैसा कंज्यूमर चाहेगा सप्लायर उसको वैसे ही गुड्स एंड सर्विसेज़ बेचेगा। अल्टीमेट लॉजिक इज़ क्लियर तो इस लाइन को भी लिख लें। In a free market economy consumer is said to be the king so कभी कभी बिजनेसमैन सेल्स बढ़ाने के लिए प्रॉफिट ज़्यादा अर्न करने के लिए कुछ गड़बड़ हरकतें करते हैं। क्या हरकतें करते हैं? लोगों ने सुना होगा होली के टाइम पे मिठाई की सेल ज़्यादा होती है, रक्षाबंधन के टाइम पे, दीपावली के टाइम पे मिठाई की सेल ज़्यादा होती है। बट शॉपकीपर अब जब यहाँ पे ज़्यादा सेल करते हैं तो दुकान पे भीड़ बहुत लगी होती है और कंज्यूमर के पास उसे चेक करने का टाइम नहीं है। तो क्या करते हैं? साबुन मिला देंगे बीच में। चीनी की जगह जलेबी में सिक्रीन मिला देंगे। सिक्रीन भी मीठा केमिकल होता है, बट वो एक्चुअली कैंसर कॉज कर सकता है। तो जो सस्ती जलेबी वगैरह आपको देते हैं, आपको लग रहा होगा बड़ी मीठी जलेबी है तो उसके अंदर सिक्रीन जैसा केमिकल मिला होता है। एक चुटकी सिंदूर नहीं, सिक्रीन आप खा लें तो मैं चैलेंज करता हूँ आप दो महीने तक चीनी नहीं खाएँगे, इतना मीठा होता है वो। और कहीं एक चम्मच खा ले तो मर ही जाएँगे, इतना स्वीट होता है। और किसी डायबिटिक पेशेंट को बस खिला दो दो चुटकी, समझ में आएगा सिंदूर चला जाएगा पूरा पूरा। <laughs> Got it clear? ऐसे ही नमकीन में डालने वाली एक मिर्च आती है, वो भी एक चुटकी आप डाल दें, एक्चुअली मिर्च सब केमिकल होता है। और इसी तरह से जो आप मोमोज खाते हैं, मोमोज की जो सड़क छाप मोमोज होता है, not in a good restaurant, restaurant वाले तो अच्छी प्रैक्टिस अप्लाई करते हैं। ये जो सड़क छाप मोमोज होता है, इसकी चटनी बनती कैसे पता है आपको? आम से बनती है। और सुन लो, आम से नहीं बनती है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड तेजाब जिससे टॉयलेट साफ किया जाता है, वो mixed with some sauce content और मैक्सिमम उसमें ईटे का बुरादा भी होता है। अब लोग क्योंकि अवेयर हो गए हैं तो इतनी हरकतें कम हो गई हैं, बट ऐसा बहुत चलता था एक जमाने में when we were students in class 11th and 12th। आज तो मिनरल वाटर की बोतल मिलती है, उस समय मिनरल वाटर उतना फेमस नहीं था। मूवी थिएटर्स के बाहर बड़ी बड़ी सिल्वर कलर की व्हीकल्स होती थी जिसमें पानी स्टोर होता था और वो पंप से पानी निकाल के दिया करते थे। और उसके अंदर जो बर्फ लगाई जाती थी बच्चों, वो पता है कहाँ से आती थी? पोस्टमार्टम हाउस से, जिसपे डेड बॉडीज रखी जाती थी। शायद इसीलिए इम्यूनिटी बहुत स्ट्रांग है इस जमाने के लोगों की। समझ में आ गया क्या हुआ?
नहीं नहीं नहीं, आपने वाला पानी नहीं पिया है, हमारी जनरेशन ने वो पानी पिया हुआ है बेसिकली इसलिए इम्यूनिटी इतनी स्ट्रांग है, जल्दी बीमार नहीं पड़ते हैं। समझ में आया? तो सो कॉल्ड बिजनेसमैन इस तरह की मल्टीफेरियस एक्टिविटीज़ करते रहते हैं। तो इसीलिए कहते हैं फेस्टिव सीज़न वगैरह में मार्केट से सामान सर्टिफाइड अच्छी शॉप से खरीदें आप, फालतू की शॉप से ना खरीदें। अमेज़न पे ही आप देख लीजिए, थोड़ा कम है फ्लिपकार्ट पे तो बहुत ज़्यादा है, वो दिखाएँगे कुछ और और भेजेंगे कुछ और। और फेसबुक पे जो कितना प्रमोशन चलता रहता है फाइव हंड्रेड नाइनटी नाइन रुपीज़ में ट्राउज़र खरीद लीजिए, वो दिखाया आपके साइज़ का ट्राउज़र और आ गया चार साल के बच्चे के साइज़ का ट्राउज़र। तो all these activities are many a time create loss to the consumer इन्हीं सब चीज़ों के लिए देश में कानून भी बनाया गया है। सो अल्टीमेटली बिजनेसमैन क्या एक्टिविटीज़ करता है भाई? डिसऑनेस्ट एक्टिविटीज़ करता है, झूठ बोल देगा, बेचेगा कुछ और और सामान होगा कुछ और। Got it clear अभी कुछ दिन पहले ही एक शॉप से नियर बाय शॉप से मैंने मशरूम रोल खरीदा सिक्सटी रुपीज़ का। तो मैंने मशरूम कहाँ है? तो कुछ बता ही नहीं पाया। मैंने क्या वाईफाई से आ रहा है क्या अभी इसके अंदर? तो वापस किया आधा खाने के बाद उससे पैसे ले लिए फिर। समझ में आया? समझ में आया? तो चीट करते हैं, अनियन ज़्यादा भर देंगे, मशरूम बस सूंघने भर का आपको मिलेगा, कहीं अंदर नज़र नहीं आएगा। समझ में आई बात? कहीं पे आपने पनीर देखा होगा, टोफू पनीर आजकल एक चलता है, वो बड़ा सस्ता होता है, तो शॉपकीपर बोलेगा कुछ और और बेचेगा कुछ और, तो आपको कभी कभी वो एक्सप्लॉइट भी करेगा। अनफेयर ट्रेड प्रैक्टिसेस, एमआरपी के ऊपर प्रिंटिंग करा के एक नई एमआरपी डाल देगा। लॉजिक समझ में आ रहा है? और ये सब हरकतें वहाँ पे होती हैं जहाँ पे कंज्यूमर बहुत ज़्यादा अवेयर नहीं है, तो इसी अवेयरनेस के लिए आपको ये सब पढ़ाया जाता है। ज्वेलरी की आप बात करें तो उस पर आईएसआई मार्क होता है। ज्वेलरी पे कौन सा मार्क होता है जिससे पता लगता है ये ओरिजिनलिटी है चिल्ड्रन? हॉल मार्किंग होती है ज्वेलरी पे basically. Got it clear? Hallmark jewellery अगर है तो ये डुप्लीकेट नहीं होगी। But many a time businessman क्या करते हैं, फर्जी ठप्पा लगाते हैं हॉलमार्क का। बट अब कार्ड मिलने लग गया आपको ज्वेलरी का, तो अगर हॉलमार्क ज्वेलरी है, आईजीआई इंडियन जेमोलॉजिकल इंस्टीट्यूट का कार्ड अगर आपके पास है, आप वेबसाइट पे जाके चेक कर लें। I repeat, website पे जाके चेक कर लें आईजीआई की वेबसाइट पे, तो आपको कार्ड नंबर का पूरा डिटेल मिल जाएगा। बट इसमें बहुत बड़ी कहानी है। I am a shopkeeper से तनिष्क, आप मेरे एम्प्लॉय हैं, आपको मैंने टाइम पे बोनस दिया नहीं, आप मेरे से बहुत दुखी और खिसियाए हुए हैं। आपने सारे कार्ड्स के आगे पीछे फ़ोटो खींची और किसी लोकल ज्वेलरी वाले को दे दिया। लोकल ज्वेलरी वाले ने बीस रुपए में प्लास्टिक का कार्ड बनवा लिया बाज़ार से। कितने में? बीस रुपए में। और जो डिज़ाइन था वो इंटरनेट पे भी अवेलेबल है और कार्ड पे नंबर भी है, वही फर्जी डिज़ाइन वो अपनी शॉप पे बेच रहा है।
वो बेच देगा तो ये नहीं बेच पाएगा।
क्यों दोनों बेचेंगे ना? कार्ड पे कोई क्यूआर तो लगा नहीं है, कार्ड पे कोई क्यूआर तो लगा नहीं है। भाई आपने अपने घर का नाम रखना गीतांजलि, मैंने भी अपने घर का नाम रख लिया गीतांजलि, दोनों अलग अलग मोहल्ले में है। आपकी चिट्ठी आप में आएगी, मेरी चिट्ठी मेरे आएगी।
तो आपने as an employee multifarious activities की मेरे साथ, और ये कार्ड की फ़ोटो आपने किसी चीट बिजनेसमैन को दे दी। बिजनेसमैन उसी तरह की डुप्लीकेट ज्वेलरी बनवा रहा है और कार्ड भी उसका डुप्लीकेट है, बट कंज्यूमर को ये बात नहीं पता। कस्टमर जब इंडियन जेमोलॉजिकल इंस्टीट्यूट की वेबसाइट विज़िट करेगा, वही सीरियल नंबर उसके ऊपर पड़ा होगा और उसको तो लगेगा हाँ ये डेटा है, कार्ड मेरा मैच कर रहा है, बट उसके पास जो ज्वेलरी है वो सर्टिफाइड ओरिजिनल नहीं, वो उसकी डुप्लीकेट कॉपी है। नहीं समझे बात को? समझना क्या? मान लीजिए कि भाई आपने एक कार खरीदी और आपने सो कॉल्ड अपनी कार घर के बाहर पार्क की थी, साल दो साल बाद चोर उस पर ध्यान दे रहा था और कार चुरा के ले गया और आपने थाने में कोई एफआईआर रजिस्टर नहीं की और वो कार किसी ने चुरा के किसी दूसरे स्टेट या सिटी में सेकंड हैंड ये बोल के भेज दी that it was registered in somebody else's name, हमने उनसे सेकंड हैंड खरीदी है, आप खरीद दीजिए, फिर हम आरटीओ ऑफ़िस में जाके आपके नाम इसको ट्रांसफ़र करा देंगे। आपने चोरी की गाड़ी किसी को सही गाड़ी बोल के बेच दी और आरटीओ में आपकी जान पहचान अच्छी थी, वहाँ पे आपने फेक कागज़ फेक साइन ऑफिसर के साथ मिली भगत करके सेटिंग करके उसके नाम ट्रांसफ़र करा दी, बट एक्चुअली वो गाड़ी ये तो पकड़ा जा सकता है, बट ये जो मैंने ज्वेलरी वाला आपको बताया ये भगवान भी नहीं पकड़ सकते। गॉट it clear? क्योंकि भाई कार्ड ओरिजिनल तो इंडियन जेमोलॉजिकल इंस्टीट्यूट बनाता है, बट वो कार्ड डुप्लीकेट भी बन जाता है, टेक्नोलॉजी इतनी स्ट्रांग है, डॉलर बन जाता है डुप्लीकेट, पासपोर्ट बन जाता है डुप्लीकेट, तो कार्ड बनाने में क्या रखा है? नहीं समझे बात को? समझ में आ गई बात? अंडरस्टूड एवरीबॉडी? चलिए, सो इन अनफेयर ट्रेड प्रैक्टिसेस से कैसे बचेंगे? डिफेक्टिव और अनसेफ प्रोडक्ट्स हैं। पटाखा देखा होगा दिवाली वाला आपने, उस पर लिखा होता है ना to be lit under adult supervision only, और बच्चे खुद ही अनार खाने लग जाते हैं। पिछले साल तो मेरी बेटी बोली पापा वो दिवाली में पोमोग्रेनेट ज़रूर लेके आइएगा। मैंने कहा what is this pomegranate? तो मैं वाइफ सेड अनार बोल रही है, अनार। मैंने अच्छा वो ज़्यादा पढ़ लिखे बच्चे ऐसे समझाते हैं। अनार इन हिंदी इंग्लिश में क्या होता है? पोमोग्रेनेट। ओके, तो डिब्बे पे लिखा होता है सारा इंस्ट्रक्शन, बट कितनी बार आपको कॉक ब्रांड पटाखा डुप्लीकेट भी मिल जाता है, और हो सकता है वो हाथ ही फट गया, फिर हाथ फट गया, अच्छा सर होमवर्क नहीं करना पड़ेगा, बट किस्मत इतनी खराब थी लेफ़्ट हैंड में चोट लगी, राइट हैंड सही चल रहा। समझ में आ गया? अडल्टरेशन क्या होता है? अडल्टरेशन सुना है कभी? मिलावट। व्हाट मिलावट? खोए में डिटर्जेंट मिला दो, खोए में डिटर्जेंट मिला के भेज दो, पता ही नहीं लगेगा। समझ में आ गया? फॉल्स एंड मिसलीडिंग एडवर्टाइजमेंट्स, ये क्या होता है sir? False and misleading advertisements. Amit ji eat Bika ji, Amitabh Bachchan ji Bika ji की नमकीन खाते हैं, उनका दस ही पंद्रह परसेंट लीवर काम करता है, क्या वो बीका जी की नमकीन खाएँगे? मन्नापुरम फाइनेंस, और कह रहे हैं हमारे घर में घड़ी डिटर्जेंट यूज़ होता है। घड़ी डिटर्जेंट आपके यहाँ जो बर्तन मांजने आती है उसके घर में भी यूज़ नहीं होता होगा, वो भी एरियल यूज़ कर रही है आजकल ऑफ़र में अमेज़न से खरीद के, या सर्फ एक्सेल खरीद लिया छह सौ अट्ठाईस रुपए में पाँच किलो का पैक, समझ में आगे उसमें सौ रुपए का कूपन भी लग गया। तो क्या अमिताभ बच्चन जी के यहाँ घड़ी डिटर्जेंट यूज़ होता है? नो। और वो क्या बोलते हैं, अरे हमारे अक्षय कुमार जी, जुबा केसरी, ये तो इनकी सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी है जाहिलों और गवारों की। एक तरफ़ सिखा रहे हैं फूफू मत करो, कैंसर से मर जाओगे, और दूसरी जुबा केसरी। They are the world's और प्लैनेट्स और यूनिवर्स बिगेस्ट चीट्स बेसिकली इतना पैसा है दलिद्रों के पास, बट इस तरह की घटिया एडवर्टाइजमेंट करते हैं। पहले तो अक्षय कुमार जी, अरे वो थे अजय देवगन जी, चलिए भाई वो गरीब आदमी था, उसके बाद पिक्चर पिक्चर नहीं दी, बट ताना जी वगैरह आ गई, पैसा उसके पास भी ठीक ठाक आ गया, काजोल मौसी की वजह से पैसा भी उनके पास ठीक आ गया, बट साथ में शाहरुख खान, वो भी चलो ज़ीरो टाइप थे एकदम, बट इन्हें क्या ज़रूरत पड़ी थी? तो ये सब मिसलीडिंग एडवर्टाइजमेंट्स होती हैं। बट क्योंकि इनकी कमाई पे भारत सरकार को टैक्स बहुत मिलता है, तो गवर्नमेंट भी इसके ऊपर कोई रेगुलेशन नहीं ले। गवर्नमेंट कहती है 85 परसेंट टोबैको के सिगरेट के पैकेट पे मुकेश की फ़ोटो होनी चाहिए। ये मुकेश कौन है? हर मूवी स्टार्ट होने वाले फटा जबड़ा लेके चला था। तारीफ़ करनी चाहिए उस पर्सन की जिसने सो कॉल्ड वो मेकअप किया होगा। और एक तो दिखा रहे थे बुढ़ी आंटी जी की चूड़ी उठ गई, सब झूठ बोलते हैं, सब झूठ बोलते हैं, सब झूठ है। अगर गवर्नमेंट को इतनी ही चिंता हो, आप बंद करवा दीजिए ना सारे ब्रीवरीज जहाँ अल्कोहल बनता है, जहाँ वाइन लिकर बनता है, बंद करवाइए। आप सारी सिगरेट की फैक्ट्रियों को बंद करवाइए, तंबाकू मसाला बंद करवाइए। क्यों बंद करवाएँ? अट्ठाईस परसेंट का जीएसटी है, कमाई है सरकार की। ये सब दिखाने की बातें हैं। तो चैप्टर भी दिखाने के लिए ही पढ़ाया जा रहा है, रियलिटी में ऐसा कुछ नहीं है। रियलिटी क्या है वो मैं आपको समझा दूँगा। होर्डिंग एंड ब्लैक मार्केटिंग, भाई हमें पता लग गया कि मार्केट में किसी चीज़ की शॉर्टेज होने वाली है, पहले ही जमाखोरी कर ली हमने। अभी टोमेटो का प्राइस शूट अप हुआ था, बीच बीच में हमारे देश में सब नाटक नौटंकियाँ चलती रहती हैं। गॉट it clear? तो पहले क्या होता था, केविएट एम्प्टर होता था। ये सेल ऑफ़ गुड्स एक्ट का एक वर्ड है। केविएट एम्प्टर का मतलब होता है let the buyer be aware. Caveat शब्द का मतलब होता है pre awareness. What pre awareness? कभी आपने सुना होगा कि अगर आपके खिलाफ कोर्ट में कोई केस कर रहा है तो आपको ये बात पहले से पता लग जाएगी। वो तब पता लगेगी जब आपने कोर्ट में केविएट दाखिल किया होगा। What caveat? तो केविएट का मतलब you are giving a disclosure कि इस टाइम से इस टाइम के बीच में अगर मेरे ऊपर कोई केस आता है तो मेरे को पहले इन्फॉर्म कर दिया जाए, तब नोटिस सर्व किया जाए। तो उस केस में आपको केविएट लेना पड़ता है कोर्ट से। गॉट it clear? तो केविएट एम्प्टर का मतलब let the buyer be aware. जो बायर सामान खरीदने जा रहा है उसके अंदर पूरी अवेयरनेस होनी चाहिए कि मैं क्या खरीद रहा हूँ। बट यहाँ पे सेलर्स बड़ा फ़ायदा उठाते थे इन बातों का कि भाई caveat emptor sale of goods act में कानून है कि बायर को अवेयर होना चाहिए, मैं जिम्मेदार नहीं हूँ। बट ऐसा चीट करते थे सेलर्स, बायर बेसिकली समझ ही नहीं पाता था कि मैं किस चंगुल में फंस गया। घड़ी दिखाई आपको अमेज़न ने फ़ोटो में कुछ और, बट भेजी कुछ और। गॉट it clear? तो अब आ गया है caveat venditor. Caveat venditor, venditor is derived from the word vendor, जिसका मतलब है let the Seller be aware seller को भी एकदम सही तरीके से आपके साथ बिज़नेस करना, आपको चीट नहीं करना। तो अगर सेलर आपको थोड़ी सी भी चीटिंग करता है तो आप सेलर की बैंड बजा सकते हैं। कैसे बजा सकते हैं, आपको बता दिया जाएगा। तो ये ज़रूर लिख लीजिए, ये काम की बात है। बाकी दो नोट्स में है लिखा हुआ आपके लिए। Consumer protection has a wide concept and it includes what all things children. Heading लिख लीजिए, फिर मैं आगे चलता हूँ टॉपिक पे। Consumer protection has a wide concept and includes educating the consumers कि आपके राइट्स और रिस्पॉन्सिबिलिटीज क्या हैं। अगर आपका कोई ग्रीवियंस है, दुख है, तो कैसे आप उसको रिजॉल्व करेंगे, रिड्रेस करेंगे, सॉल्व करेंगे। एंड अगर कंपनी या शॉपकीपर या बिजनेसमैन जिसको आपको लगता है कि उसने आपको चीट किया है, कभी-कभी ऐसा भी होता है कस्टमर चीट कर देता है शॉपकीपर को या बिजनेसमैन को, समझ में आ गया। अगर आपको ऐसा लग रहा है कि आपके साथ कोई नुकसान हुआ है तो don't worry, आप अफगानिस्तान में नहीं रहते, आप हिंदुस्तान में रहते हैं, government is there at your help. तो इसके लिए एक मशीनरी भी बनाई गई है कंज्यूमर्स को प्रोटेक्ट करने के लिए, बट जनरली इस लेवल तक जाने की एज ऑफ टुडे जरूरत नहीं पड़ती। थोड़ा ट्विटर वगैरह कर दें जिसको एक्स बोलते हैं, उन सब पे लिखने में कंपनी डर जाती है और आपका काम हो जाता है। मेरे साथ दो इंस्टेंसेस ऐसे हुए हैं, एक पिछले साल हुआ था, एक इस साल हुआ था। उसकी लाइफ STUDY में डिस्कस करूँगा आपके साथ, बिल्कुल परेशान मत होइए। चलिए, सो Consumer Protection के एडवांटेजेस दोनों को हैं children, to the consumers also and to the businessman also. So क्या एडवांटेजेस हैं ये तो अभी आप पढ़ लेंगे, बट पहले आप कॉम्पोजिशन लिख लीजिए। It is advantageous for consumers also that consumers should not cheat the businessman, and for businessman also that they should not cheat the consumers. तो बहुत बार ऐसा होता है कि बिजनेसमैन तो कम चीट करते हैं, आजकल कंज्यूमर बहुत चतुर हो गए हैं and they ultimately blame the businessman. कितने ऐसे कलाकार हैं अमेज़न से ऑर्डर करेंगे सामान, 15 डेज की रिटर्न पॉलिसी है, शादी में पहन के चले जाएँगे, 3 पीस कोट सूट, टैक्स संभाल के रखेंगे और ला के फेविक्विक से चिपका देंगे उसको और फिर वापस कर देंगे। कुछ है इस तरह के दलिद्र टाइप के लोग। गॉट it, लिख लीजिए। चलिए, so what are the advantages to consumers? Consumers basically भोले भाले होते हैं, भोले भाले नहीं होते, भाला पकड़ लेते हैं आजकल। They are unorganised, उनकी सुनने वाला कोई भी नहीं है, और इसी बात का फायदा उठाते हैं शॉपकीपर्स, बिजनेसमैन, एंड उन्हें क्या करते हैं, एक्सप्लॉइट करते हैं। अमेज़न में आपने देखा कि भाई दीपावली की जो लाइट्स हैं they are available at 299। Photo में आपको नजर आ रही थी 5 so called length of approximately 10 metres each, क्योंकि वहाँ पे लिखा था लेंथ 10 मीटर और क्वांटिटी में लिखा था 5। बट जब डिस्पैच आया, I repeat, जब डिस्पैच आया तो उसमें एक ही निकली। कितनी निकली? एक। तो आपको लग रहा था 299 में पाँच मिलेंगी, बट मिली सिर्फ़ एक। आपने फिर से ऑर्डर चेक किया और वहाँ पे फ़ोटो में पाँच बनी थी, बट जब लिखा था the package contains, उसके अंदर लिखा हुआ था वन पीस। तो अमेज़न ने आपको चीट नहीं किया, आपकी बैल बुद्धि अकल ने आपको चीट कर दिया। तो क्या यहाँ पे आप अमेज़न को कंपेल कर सकते हैं? एब्सोल्युटली not, नहीं कंपेल कर सकते। समझ में आ गई बात? समझ में आ गई बात? मूवी देखने गया पीवीआर आइनॉक्स में 18 परसेंट का आपसे एंटरटेनमेंट टैक्स लिया जाता था पहले। लोग बड़े चतुर थे, बाहर आके विंडो मैन से बोलते थे मूवी तो देख ली, हमारा एंटरटेनमेंट नहीं हुआ है, टैक्स वापस करो मेरा। हमारा एंटरटेनमेंट नहीं हुआ तो किस बात का एंटरटेनमेंट टैक्स? भाई एंटरटेनमेंट टैक्स मूवी थिएटर्स पे लगाया जाता था, इसलिए नहीं लगाया जाता था कि आपको गारंटी दी गई आपका एंटरटेनमेंट होगा ही होगा। खैर अब तो लगता है यहाँ पे जीएसटी। तो ऐसे भी कितने कलाकार लोग थे, कहते थे हमारा एंटरटेनमेंट नहीं हुआ, हमें एंटरटेनमेंट टैक्स वापस दिया जाए। एक जोक है, इसको सीरियसली मत लीजिएगा। तो ये बात सबको समझ में आ गई। तो ध्यान से सोच समझ कर शॉपिंग करिए। आपने कुछ खरीद लिया, शॉपकीपर कपड़े वाले तो दुकान पे लिख देते हैं फैशन के इस दौर में कपड़े की कोई गारंटी नहीं है। आर्चीज के शोरूम में जाइए जहाँ पे ग्लास आइटम ज्यादा है, वहाँ पे लिखा होता है things broken are considered as sold. कुछ की वो होती है ना खुजली मची रहती है, हर सामान को छू छू के देखना उनको, और पता लगा उसी में दो फ्लावर वास गिर गया, तो अल्टीमेटली आपकी गलती से गिरा है, तो माना जाएगा कि आपने उसको खरीद लिया। कुछ लोग आप समझ पाए अच्छा इसका क्या मतलब है, things broken considered as sold. Logic समझ में आया कि नहीं आया? टेम्पर्ड ग्लास आपने लिया और लगवाया, दुकानदार कह रहा है बहुत मजबूत है, आपने हथौड़ा मार दिया, टेम्पर्ड ग्लास के साथ मोबाइल भी चला गया, तो क्या आप पैसे मांगेंगे अपने मोबाइल से? अरे मजबूत है उसका मतलब ये थोड़ा है कि आप हथौड़ा मारेंगे उसके ऊपर। कार में एयरबैग सही काम कर रहा है कि नहीं, इसकी टेस्टिंग करेंगे आप पहले? बिल्कुल भी नहीं। तो कंज्यूमर्स are unorganised और वो एक्सप्लॉइट ना किए जा सके बिजनेस कम्युनिटी से, इसलिए ये कानून या ये Consumer Protection जैसा कॉन्सेप्ट दुनिया में आया। समझ में आ गया? अगर कंज्यूमर्स के कोई ऑर्गेनाइजेशंस होते, जैसे बिजनेसमैन के ऑर्गेनाइजेशंस होते हैं इंडिया लेवल पे, it is chambers of industry, Indian industry, then it is FICCI, then it is IIB, ऐसे ढेर सारे ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो अगेंस्ट द गवर्नमेंट भी कितनी बार जाते हैं अगर गवर्नमेंट की प्रैक्टिसेस बिजनेस के लिए कंफर्टेबल नहीं है तो। बट आपने क्या ऐसा कोई कंज्यूमर ऑर्गेनाइजेशन इंडिया में सुना है? नो, ऐसा कोई ऑर्गेनाइजेशन है ही नहीं। तो कंज्यूमर्स के प्रोटेक्शन के लिए ये कानून है which is known as Consumer Protection Act as such. तो please copy these points. So consumers generally don't know about the rights and reliefs available. तो अल्टीमेटली उनकी एजुकेशन के लिए ये बहुत ज़रूरी है। समझ में आ गया? ये बहुत ज़रूरी है कि उनको पता होना चाहिए क्या राइट है। हर कंपनी अपने प्रोडक्ट के बैक साइड पे एक डिस्क्लेमर भी देती है और एक हेल्पलाइन नंबर देती है, एक कंज्यूमर सेल नंबर देती है। अगर आपका कोई भी प्रॉब्लम है, आप उस नंबर पे कॉल कर सकते हैं। ये तो कानून है, उनको फॉलो करना पड़ता है। बट इतने चतुर हैं, इतने चतुर हैं, अगर आप हेल्पलाइन पे कॉल करेंगे, एक दबाइए, दो दबाइए, तीन दबाइए, फिर अपने खोपड़े पे मोबाइल दबा लीजिए और निकल जाइए बाहर। बट अगर आप चतुर हैं बच्चों तो आप सो कॉल्ड उनको पकड़ लें। कैसे? मेनी अ टाइम्स ऑपरेटर से बात करने के लिए कौन सा नंबर डायल करना है पता है आपको? एट या नाइन। ये standard telecom regulatory authority of India का रूल है कि ऑपरेटर से बात करने में नौ नंबर है ताकि वो नौ ना कर सके। समझ में आ गया? अभी एयरटेल का प्रॉब्लम हो गया था हमारे इंटरनेट का, उसका भी मेरे पास पूरा मसाला है तैयार, आपको सिखाऊँगा। तो वहाँ पे बता रहे थे कि आपके एरिया में सर्विस का प्रॉब्लम चल रहा है, जल्दी ठीक हो जाएगा। ऑप्शन ही नहीं बोल रही थी ऑपरेटर की ये नंबर दबाइए और ऑपरेटर से बात कर लीजिए। बट मैं भी कुछ कम नहीं हूँ कलाकारी में, मेरे को पता था नाइन नंबर से ऑपरेटर से बात होती है। वो कुछ भी बकवास करे, मैं नौ नंबर तुरंत दबाया, आपकी कॉल कनेक्ट की जा रही है। वो अपना आईवीआरएस चेंज कर देते हैं, इतने चतुर हैं ये। और ये बात अभी गवर्नमेंटल कंप्लेंट अगर हो जाए, कंपनी का लाइसेंस कैंसिल हो जाए। समझ में आ गया? तो इसलिए राइट्स एंड बिलीफ्स आपको पता होना, सॉरी राइट्स एंड रिलीफ आपको पता होना चाहिए क्या मिलेगा। इस पॉइंट को कॉपी करिए, फिर मैं आपके लिए एक मसाला ढूंढ के लाता हूँ। आपके सामने बच्चों एक गूगल पेज खुल के आएगा। सो, कुछ दिन पहले हमारे घर का कनेक्शन कट गया था। ये बात है ट्वेंटी ऑफ़ अक्टूबर ट्वेंटी थ्री की। सरस्वती के साथ काफी सो कॉल्ड जान पहचान है, मतलब ज्ञान के साथ। समझ में आ गया? आप सरस्वती आंटी मत समझ लीजिएगा। तो सो कॉल्ड इसलिए कुछ चीजें मिल ही जाती हैं बढ़िया बढ़िया पढ़ाने के लायक। तो मैंने उनको फ्राइडे को मैसेज किया, मतलब कॉल किया कि भाई नेटवर्क नहीं आ रहा क्योंकि वायर कट हो चुका है। ध्यान से सुनिएगा, एकदम ओरिजिनल CASE STUDY है, एकदम ओरिजिनल CASE STUDY, मतलब इस चैप्टर के लिए एकदम एप्ट कंटेंट बेसिकली। ये पढ़ाई आपको आज के बाद सीधे एमबीए कॉलेज में नजर आएगी, क्योंकि वहाँ पे प्रोफेसर रियल CASE STUDY से ही पढ़ाते हैं चीजों को। वो किताब तो खोलते ही नहीं, किताब तो आप पढ़ लो घर में, हम आपको उसका एप्लीकेशन पढ़ाएँगे बस। तो नॉलेज और अंडरस्टैंडिंग अपनी लेके आओ, we'll teach you the application and creativity. तो वही मेरा भी तरीका है। तो मैंने उनको फोन किया कि भाई तार कट गया है तो कनेक्शन नहीं आ रहा है। तो उनके बेवकूफ ऑपरेटर्स ने मेरे को रिप्लाई क्या दिया, सर मॉडेम का स्विच एक बार ऑन ऑफ करिए, देखिए कनेक्शन आ जाएगा। I told that person, भाई महान पढ़े लिखे इंसान, जब तार कटी है तो सिग्नल तुम्हारे मुँह से आएगा। उसको समझ में नहीं आया। तो मैंने कहा तार कट गई, वायर कट का केस है। कह रहा ओके सर हम कंप्लेन लॉन्च कर देते हैं, आपकी रीवायरिंग हो जाएगी। फ्राइडे निकल गया, सैटरडे निकल गया, ग्यारह बज के बीस तीस मिनट पे शायद फ्राइडे को कनेक्शन बंद हुआ था सवेरे, और संडे को शाम को चार बज के फिफ्टी एट मिनट के आसपास आया।
मतलब दो घंटे छह सॉरी दो दिन छह घंटे इंटरनेट सर्विसेज़ थी नहीं। I made them at least thirty forty calls हर बार अश्योरेंस यही, हर बार आधे घंटे मैसेज आता था वहाँ से कि so called services will be resumed shortly services will be resumed shortly हर बार यही पागलपंती का मैसेज आता था वहाँ से बट सर्विस कभी रिज्यूम हुई नहीं। फिर मैंने एक लोकल टेक्नीशियन को पकड़ा, उसको थोड़ा सा सुविधा शुल्क दे दिया और उससे मैंने वायर करवा लिया, जुड़वा लिया और कनेक्टिविटी स्टार्ट हो गई। बट इसके पहले मैंने उनको एक मेल किया ट्वेंटी सेकेंड अक्टूबर को। Provide a speedy resolution to the below mention trailing mail इसके पहले दो मेल और भेज चुका था। Else I would be forced to enroute the matter through Telecom Regulatory Authority of India and Directorate of Public Grievances. अब ये एजुकेशन और अवेयरनेस आपके अंदर होनी चाहिए कि किसकी बैंड कहाँ से बजाई जा सकती है। गॉट it clear फिर मैंने थोड़ी अंग्रेज़ी लिख दी, जो जो मेरे को मैसेज आए थे मैंने कॉपी पेस्ट कर लिए इसमें। फिर मेरे को बोला गया कि services would be resumed by so called ten ten PM on twenty and all that फिर एक बज के दस मिनट और कोई आए नहीं। और मैंने यहाँ पे बीस बार कॉल किया और मेरे को ऑपरेटर ने बोला कि वेट करिए। गॉट it clear और उसके बाद मैंने उनको बोला कि भाई मेरी वैलिडिटी आप बढ़ाइए, जो तीन दिन नहीं चला उसकी। तो उन्होंने तीन दिन बढ़ा दी। अब बीच ही बीच में कंप्लेन करते करते मैंने बोल दिया, एक मेरे को सही मेल आईडी मिल गई appellate dot UP stat Airtel dot com appellate मतलब जो उनके लीगल मैटर्स देखता है कंपनी के। अब अगर ये मेरी बात ना मानते तो मैं सरकार के पास जाता। तो मैंने बोला वो आपके इंसान ने वायर तो अटैच कर दिया था but he was not willing to put the wire at my place because it was taking time तो I caught hold of a local worker मैंने उसको दो सौ रुपए दिए तो मेरे को उसका भी रिम्बर्समेंट दिया जाए। तो they said कि सर हमारी पॉलिसी में ऐसा कुछ है नहीं। तो I told them कि अपनी पॉलिसी मेरे को आप ईमेल करिए, मैं पढ़ता हूँ आपकी पॉलिसी में क्या है। और आपका आदमी सात बजे के बाद क्यों नहीं आता काम करने? क्या सर अब सात बजे तो ऑफ़िस टाइमिंग खत्म हो जाता है। मैंने कहा पैसा तो चौबीस घंटे की सर्विस कर लेते हो ना, रात का पैसा ही मत लिया करो फिर। रात का पैसा ही मत लिया करो, जब सर्विस नहीं दे सकते तो। तो उन्होंने समझा कि भाई थोड़ी बात बढ़ रही है। तो उसके बाद फिर ये सब अंग्रेज़ी लिखी उन्होंने, एक्सपेक्टेड टाइम तेईस तारीख को दो बजे रिजॉल्व होगा वगैरह वगैरह। फिर वहाँ से एक मेल आ गया। Kindly note I would like to confirm that amount of two thirty six has been credited to your account. मैंने तो एक भी पैसा नहीं दिया था, सिर्फ़ खुन्नस निकालने के लिए दो सौ छत्तीस रुपए उनसे वापस ले लिया। और मेरी वैलिडिटी पंद्रह दिन बढ़ गई।
पंद्रह दिन बढ़ गए।
पंद्रह दिन बढ़ गई। समझ में आई बात कि नहीं आई बात? गॉट it clear understood तो education is very necessary education is very necessary teacher से पंगा ले रहे थे। पेपरबाजी बस थोड़ी सी करनी पड़ी मेल करना पड़ा, थोड़ा कॉल करना पड़ा। अंडरस्टैंडिंग और नॉट तो आपको सही जगह पता होना, ये है Consumer Protection क्या हुआ?
दूसरे चक्कर की
हाँ फुल्की टिकिया भी आ जाएगी, खैर। People understood people understood got it बस यही है Consumer Protection इसके बाद जो भी मैं आपको अगले दो चार क्लास में इस चैप्टर पढ़ाऊँगा, सब इतने हैं, किसी से कुछ नहीं होने वाला, सिर्फ आपको सही तरीका जानना है कैसे आप सो कॉल्ड अपने कंप्लेन को रिजोल्व करवाएँ। तो मैनी टाइम्स ऐसा हो जाता है। खोपड़े में बात गई, खोपड़े में बात गई। ऐसे ही I bought a trouser last year from Reliance Trends, एक पहन के देख लिया, साइज ठीक आ रहा था, दूसरा भी खरीद लिया, उसको ट्राई नहीं किया था, उसका वेस्ट साइज थोड़ा गड़बड़ था, ऑल्टर भी हो चुका था, एक बार पहना नहीं समझ में आया, फिर एक बार वॉश करवा के रखवा भी दिया गया। Then I went to Reliance Trend store at Civil Lines Prayagraj City. वहाँ पे उनका नहीं सर ये तो रिप्लेस नहीं हो पाएगा। पहले मैंने फोन ही किया था उनको, क्या सर रिप्लेस नहीं हो पाएगा because पुराना भी हो चुका है और हमारी पॉलिसी फिफ्टीन डेज की होती है प्रोडक्ट रिप्लेसमेंट की। तो मैंने कहा ये प्रोडक्ट रिप्लेसमेंट नहीं है, ये आपने जो चीटिंग किया उसका कॉम्पनसेशन मेरे को चाहिए। I am not talking about product replacement, I am talking about compensation for cheating, mind the words. समझ आ गया? ये आईपीसी में पनिशेबल है। कैसा नहीं सर ऐसा नहीं हो सकता। मैंने कहा ठीक है मैं भी एक वकील को पकड़ा दूँगा, सम्मन आएगा जाके सुनते रहना केस कोर्ट कचहरी में। खोपड़े में बात गई। फिर वो मेरी बात नहीं माने, फिर मैंने ट्विटर पे पोस्ट कर दिया पूरा फोटो वोटो सब कि दो ट्राउजर खरीदे गए थे, सेम पैसा लिया गया कंपनी के थ्रू, बट इन्होंने इस तरह की चीटिंग की है। अब उस पर बेइज्जती होने लग गई कंपनी की। दो घंटे बाद वहाँ से कॉल आ गया, सर आप आ जाइए सामान बदल लीजिए अपना। समझ में आ गया? समझ में आ गया कि नहीं? तो सही सोर्स आपको पता होना चाहिए। तो पीपल अंडरस्टूड होता क्या है Consumer Protection, समझ में आ गया? तो अवेयरनेस अगर आपके अंदर है तो कभी भी आपको कोई चीट नहीं कर पाएगा। थोड़ी पढ़ाई लिखाई चाहिए, थोड़ी अवेयरनेस चाहिए, थोड़ी पेपरबाजी, थोड़ी मेलिंग मेलिंग आनी चाहिए आपको। समझ में आ गया? चलिए, कंज्यूमर्स आर अनऑर्गेनाइज्ड, इनके कोई ग्रुप्स और ऑर्गेनाइजेशन नहीं होते जो इनको प्रोटेक्ट कर पाए चिल्ड्रन, इसलिए बेचारे एकदम भूले भटके शिविर में रहते हैं हमेशा। I repeat, भूले भटके शिविर में रहते हैं, इनकी सुनने वाला कोई नहीं, इनके पापा मम्मी भी नहीं सुनते इनकी। अंडरस्टैंडिंग और नॉट? खोपड़े में बात गई पक्का? तो लिख लीजिए इसको भी झटपट आप। And the last is so called exploitation of consumers. तो consumer unfair trade practices, misleading advertisement, जमाखोरी, ब्लैक मार्केटिंग, इन सबसे परेशान होते हैं, इसलिए उनको प्रोटेक्शन चाहिए। और इसी प्रोटेक्शन के लिए ये कानून बनाया गया, what is called as Consumer Protection Act as such. तो कंज्यूमर के प्रोटेक्शन की यही जरूरत है। कितनी बार आपने देखा होगा रेस्टोरेंट में खाना खाने का उसका खाना ठीक नहीं है, आप ज्यादा से ज्यादा क्या करेंगे, वापस कर देंगे, बट एक्चुअली पीनल एक्शन होना चाहिए, क्योंकि जो खाना बच जाता है उसको फेंकना चाहिए एक्चुअली उनको। F S S A I आपने नाम सुना होगा, चिप्स के पैकेट के पीछे लिखा होता है, Food Safety Security Standards of India. तो इनके अकॉर्डिंगली ऑयल की वार्मिंग अप सिर्फ दो बार होनी चाहिए, सिर्फ दो बार। और बाकी कढ़ाई जो चली जाती है फ्रेंच फ्राइज बनाने के लिए एकदम काला, अफ्रीकन टाइप ऑयल जब तक हो नहीं जाता, तब तक वो मोमोज वाला उस कढ़ाई से तेल फेंकता नहीं है। एक्चुअली वो जहर है। और इसी वजह से इतनी सो कॉल्ड हेल्थ इश्यूज़ बच्चों के अंदर आजकल आते हैं। सड़क का सड़ा हुआ सामान खाना है, घर के सामान का टेस्ट इसीलिए नहीं आता क्योंकि सड़क के सामान में कार्बन मोनोऑक्साइड, कार्बन डाइऑक्साइड ये सब ही होता है। अब मम्मी कहाँ से फ्रेंच फ्राइज के अंदर कार्बन मोनोऑक्साइड डालें? या तो एक प्लेट फ्रेंच फ्राइज बना के वापस कहीं कार स्टार्ट करें और साइलेंसर के पीछे लगा दीजिए, वही टेस्ट आएगा बाज़ार वाला एकदम। गॉट it clear? चलिए समझ में आ गया। तो ये जितने एडवर्टाइजमेंट्स हैं इस पे क्रॉस चेक होना चाहिए। अब वो जुबां केसरी बोले जा रहे हैं, अरे लोग रोल मॉडल मानते हैं अक्षय कुमार जी को, समझ में आ गया। और जुबां केसरी जब आप बोलेंगे तो हमारा यूथ क्या सीखेगा? What is saying is correct. बच्चा भी जुबां केसरी बोल रहा है, पापा उसके गाल लाल कर दिए फिर कायदे से, गाल केसरी। ओके चलिए, बिजनेसमैन के एडवांटेजेस हम अगले लेक्चर में पढ़ेंगे। सेल्फ इंटरेस्ट, एयरटेल वालों ने पैसा क्यों दिया मेरे को? नहीं तो मैं सो कॉल्ड ट्विटर पे और एक्स पे कंप्लेन करता, बाकी सब जगह उनकी बेइज्जती होती। जियो वैसे ही आ चुका है और उनकी हालत खराब है कि कस्टमर हमारा भाग जाएगा। तो एक सेटिस्फाइड कस्टमर शायद दो और कस्टमर लेके आता है, बट एक अनसेटिस्फाइड कस्टमर दस को भगा के ले जाता है। तो इसलिए कंपनी सोचती है भाई अपने इंटरेस्ट में है, पैसा इनका दे दो वापस, नहीं तो लॉन्ग टर्म बिजनेस नहीं कर पाएँगे। मॉरल जस्टिफिकेशन कि भाई हम अगर सर्विसेज नहीं दे पा रहे तो भाई naturally true I am liable to give your money back basically. समझ में आई बात की नहीं? अभी पॉलिसी बाजार से इंश्योरेंस लिया था कार का, पॉलिसी बाजार में कहीं लिखा ही नहीं था कि इसमें जीरो डेप्रिसिएशन फैक्टर है या नहीं है, तो मैंने पॉलिसी कैंसिल कराई। फिर जब पॉलिसी कैंसिल कराई तो they said कि सर हम आपका पैसा रिफंड कर देंगे, चाहते तो खा जाते मेरा पैसा, बट अगेन वही पेपरबाजी फिर होती, बेइज्जती होती और उनका बिजनेस चला जाता। एक सौ अट्ठारह रुपए उन्होंने तब भी मेरे काट लिए एज एडमिनिस्ट्रेटिव चार्जेस। अभी उनको मेल करना है that I am a valued customer, मैं पिछले पाँच साल से आपसे पॉलिसी करा रहा हूँ, ये एक सौ अट्ठारह रुपए आप मेरा रिफंड करें जरा, कल से इसकी मेलबाजी चालू हो जाएगी और वो एक सौ अट्ठारह वापस लेना है। ईगो है ना असल में, ईगो प्रॉब्लम। एक सौ अट्ठारह की बात नहीं, बात ईगो की है, मेरा पैसा काट कैसे लिए। तो मैं उनको मेल में लिखूँगा आपके पोर्टल में कहीं ये डिस्क्राइब नहीं था, प्रोवाइडेड मेरा वीडियो ना देख लें वो लोग, कहीं ये मेल में मतलब पोर्टल में डिस्क्राइब नहीं था कि पॉलिसी में जीरो डेप्रिसिएशन क्लॉज है या नहीं, तो आपका जो एडवर्टाइजमेंट था वो मिसलीडिंग था, and as per Consumer Protection Act it is an offence, तो why should you deduct my money if it is your fault. शब्द ढूंढना पड़ेगा आपको उनको गलत साबित करने के लिए। ओके, सरकारी इंटरवेंशन है वो नहीं करेंगे, मैं आईआरडीए कंप्लेन करूँगा एक सौ अठारह रुपए के लिए, Insurance Regulatory Development Authority of India. समझ में आई बात? Long term interest of business दे दो एक सौ अठारह, नहीं तो एक सौ अठारह लोगों को जाके गा देंगे और वो हमसे पॉलिसी लेंगे ही नहीं। गॉट it? और इसी तरह से बिजनेस ग्रो करेगा। फिर मैं दस जगह जाके तारीफ करूँ, मैं एयरटेल की तारीफ करने लग गया हूँ। पहले भर भर मैंने सुना है इनको, मेरे पैसे आ गए, एक्स्ट्रा पैसे आ गए, एयरटेल बहुत अच्छा है। लॉजिक समझ में आया कि नहीं आया? चलिए that's all for today. चलो।